दोस्तों, ऐसे तो मार्केट में बहुत ढेर सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं इन्वेस्टमेंट करने का, लेकिन share market ही सबसे बेस्ट क्यों है? क्यों सबसे ज़्यादा लोग इसी को पसंद करते हैं? आज के टाइम जो वर्ल्ड के टॉप इन्वेस्टर्स हैं उनका पहला प्रेफरेंस share market बना हुआ है। तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में कि share market आखिर क्यों बना हुआ है बेस्ट ऑप्शंस इन्वेस्टर्स के लिए, और इसके अंदर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा कि कैसे आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं share market में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर, जहां मैं ऐसी वीडियोस अपलोड करता हूं जो हमेशा आपको कम समय में अच्छा मुनाफा कमा के देती है। अगर आप ऑलरेडी share market में काम कर रहे हैं और सही डिसीजन की वजह से मुनाफा नहीं कमा पा रहे हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल करके हमारे फाइनेंशियल एक्सपर्ट से आप कंसल्ट कर सकते हैं, जिसके लिए कोई चार्जेस नहीं लिए जाते। हमारे एक्सपर्ट पिछले बारह सालों से फाइनेंशियल कंसल्टेंसी दे के लोगों के वेल्थ क्रिएशन में हेल्प करते आ रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले जानते हैं share market होता क्या है, उसके बाद मैं स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा कि आप किस तरीके से share market में invest कर सकते हैं, और लास्ट में हम ये जानेंगे कि share market में invest करने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, किसी भी कंपनी को चलाने के लिए फंड्स की जरूरत पड़ती है, और कई बार ऐसा होता है कि कंपनी के जो प्रमोटर्स होते हैं, मतलब जिन्होंने कंपनी को स्टार्ट किया होता है, उनके पास उतने फंड नहीं होते हैं कि वो कंपनी को और ग्रो कर पाए। इस केस में कंपनी दो जगह से पैसे रेज कर सकती है, पहला बैंक या किसी प्राइवेट इन्वेस्टर से, दूसरा ऑप्शन बचता है कि जनरल पब्लिक से। अगर कंपनी जनरल पब्लिक से फंड रेज करती है तो सबसे पहले उसको स्टॉक एक्सचेंज में जाके अपने आप को लिस्ट करना पड़ता है। कुछ फॉर्मेलिटीज होती हैं जिसको पूरा करने के बाद कंपनी लिस्ट हो जाती है, और फिर कंपनी को जितने फंड की रिक्वायरमेंट होती है उतने अमाउंट को छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड कर देती है, जिसको शेयर्स कहते हैं, और उसको प्राइमरी मार्केट में जनरल पब्लिक के लिए पहली बार अपना आईपीओ लॉन्च करती है, और जहां से उन कंपनियों को फंड मिलता है। जब कंपनी इन फंड को यूज करके अपना बिजनेस ग्रो करती है, कुछ अच्छा कमाती है, तो उसका बेनिफिट उनके शेयर होल्डर्स को भी मिलता है। That mean जिन्होंने भी इस कंपनी में invest किया था, जब ये कंपनी कमाती है तो उनको उसके बदले रिटर्न देती है। अब हम इसके बाद बात करते हैं कि share market में इन्वेस्टमेंट कैसे करें। तो दोस्तों, share market में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले आपको डीमैट अकाउंट चाहिए होता है, और डीमैट अकाउंट आप किसी बैंक में भी ओपन कर सकते हैं या तो किसी न किसी ब्रोकर के पास ओपन कर सकते हैं। और मैं सजेस्ट करूँगा किसी न किसी ब्रोकर के पास ओपन करें, क्योंकि वो बहुत कम चार्ज में आपका अकाउंट मेंटेन कर देते हैं। और दोस्तों, डीमैट ओपन करने के लिए आपको कुछ डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं, जैसे PAN, Aadhaar, cancel cheque, address proof और पासपोर्ट साइज फोटो। उसके बाद दोस्तों दूसरा स्टेप होता है कि आप सेक्टर चूज करें कि आप किस सेक्टर में invest करना चाहते हैं। अगर आप share market में नए हैं और लॉन्ग रन के लिए invest करना चाहते हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप बैंकिंग और आईटी सेक्टर में invest करें। आप इन्वेस्टमेंट करने से पहले उस स्टॉक और उस कंपनी के बारे में प्रॉपर रिसर्च कर लें, प्रॉपर स्टडी कर लें, तब जाके उसमें invest करें, बोले तो उनके शेयर्स परचेज करें। उसके बाद दोस्तों तीसरा स्टेप है जहाँ पे आप शेयर को पिक करते हैं। दोस्तों हमेशा शॉर्ट रन के लिए भी शेयर पिक करो और लॉन्ग रन के लिए भी। तो शॉर्ट रन में क्या होता है, आपको कंपनी अच्छा मुनाफा कमा के देती है, बट इसके अंदर रिस्क भी ज़्यादा होता है, और लॉन्ग रन में रिस्क भी कम हो जाता है और रिटर्न भी कम हो जाता है। तो आपको मेंटेन करके चलना है। उसके बाद दोस्तों जो लास्ट स्टेप है, अपने पोर्टफोलियो को मैनेज करना। पोर्टफोलियो बोले तो आपका वो अकाउंट जिसके अंदर सारे शेयर्स पड़े हुए हैं। टाइम टू टाइम आपको पोर्टफोलियो को मैनेज करना है, साथ में ये भी देखते रहना है कि मार्केट में कौन कौन से नए ट्रेंड में स्टॉक्स चल रहे हैं, और फिर उस हिसाब से आप उसको अपग्रेड करें।
और दोस्तों ये हमेशा ध्यान रखें कि share market एक ऐसी जगह है जहाँ पे 90% से ज़्यादा लोग लॉस खाते हैं, तो बहुत ही समझदारी और बहुत ही सावधानी के साथ इसके अंदर invest करें। और इन्वेस्टमेंट करने से कुछ बातों का आप खास ध्यान रख सकते हैं जिसकी वजह से आपके लॉस होने के चांसेस कम हो जाते हैं। सबसे पहले तो आप जो पोर्टफोलियो उसको डाइवर्सिफाई करें। डाइवर्सिफाई बोले तो उसके अंदर हर तरह का स्टॉक रखें, ताकि मान लीजिए किसी में अगर लॉस हुआ तो दूसरे के प्रॉफिट से वो कवर हो जाए। उसके बाद जो दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात जिसका ध्यान रखना है आपने, किसी के इन्फ्लुएंस पे आके कोई डिसीजन ना लें, खुद से स्टडी करें, खुद से अंडरस्टैंड करें, तब जाके कोई डिसीजन लें। और हमेशा इन्वेस्टमेंट करने से पहले प्रॉपर प्लानिंग कर लें, प्रॉपर होमवर्क कर लें। अगर दोस्तों share market से रिलेटेड कोई और भी जानकारी चाहिए तो दिए गए नंबर पर कॉल करके हमारे एक्सपर्ट्स आप कंसल्ट कर सकते हैं। अगर आपको भी इन्वेस्टमेंट के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन share market लगता है तो हमें रीजन जरूर बताएं क्योंकि ये मार्केट आपको पसंद है इतना। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें और फॉलो कीजिए फाइनेंशियल मार्केट की सभी जरूरी जानकारी और लेटेस्ट अपडेट के लिए। मिलते हैं ऐसे एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए keep investing, keep earning. Thank you.